हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे और स्वस्थ होंगे। आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं गेंदा, जो कि marigold होता है, लगभग सभी के घर में पाया जाता है। और आज मैं इसके हेल्थ बेनिफिट के बारे में बात करने वाला हूं, क्योंकि ये शो प्लांट की तरह हम लगभग यूज़ करते हैं घर में और ज़्यादातर लोगों को हेल्थ बेनिफिट के बारे में नहीं पता है इसका। तो इसको आयुर्वेद में ठंडा पौधा माना जाता है, यानी कि इसके जो भी पंचांग हैं, फूल, पत्ते, जड़, तनाएँ, सबके यूज़ से हमारी बॉडी में शीतलता प्रदान होती है और ये कफ और पित्त को बैलेंस करने वाला माना जाता है। तो इसके पत्ते का यूज़, फूल का यूज़, जड़ का यूज़ और जितने भी स्टेम हैं, रूट हैं, सबका यूज़ है अलग-अलग, और ना पूरा का पूरा एक साथ भी हम इसको यूज़ कर सकते हैं। तो अगर किसी को बहुत ज़्यादा गर्मी सा फील होता है, बॉडी में बहुत ज़्यादा एक्नी है, स्किन से रिलेटेड कोई भी डिसऑर्डर है, गर्मी के दिनों में हीट प्रोड्यूस हो रहा है बॉडी में, तो इस पूरे पंचांग को लेके इसको पीसना है, ग्राइंड करना है और पूरी बॉडी के ऊपर अप्लाई करना है। अप्लाई करके कुछ देर छोड़ना है, 20 से 25 मिनट, और इसके बाद आप नॉर्मल वाटर से नहा लीजिए, स्नान कर लीजिए। ये काफ़ी रिलैक्सिंग फील होगा, आपके स्किन भी काफ़ी क्लीन हो जाएगा। दूसरा जो इसका पौधा होता, पत्ता होता है, ये पत्ता एंटी फंगल होता है। अगर किसी को चोट लग जाए, घाव है, एक्नी है जो बहुत टाइम से ठीक नहीं हो रहा हो, या फिर बहुत जल्दी भी चोट लगा हो, उसके लिए इसको पीसना है, इसके जूस को, इसके रस को लगाना है घाव के आसपास, उससे भी ये बहुत जल्दी रिकवरी करता है। तीसरा, जब आपको कोई ब्रेथलेसनेस फील हो, कफ हो, कोल्ड हो, या किसी तरह का आपको लंग्स से रिलेटेड कोई डिसऑर्डर है, तो इसके पूरे के पत्ते को लीजिए और इसका जो फ्लावर है वो कोई सा भी टाइप का फ्लावर हो, कोई भी कलर का फ्लावर हो, तो उसको लेके आप उसको पूरा बॉईल करके इसका काढ़ा फॉर्म में बनाइए या फिर चाय बनाइए। उसको पीने से आपके जितने भी Lungs से रिलेटेड डिसऑर्डर हैं, ब्रेथलेसनेस हैं, उसमें काफ़ी फ़र्क आता है। आप इसको डेली रूटीन में भी जो नॉर्मल चाय है उसकी जगह यूज़ कर सकते हैं। आपको ये काफ़ी हेल्दी टी मिलेगा एज़ कंपेयर टू जो हम रेगुलर यूज़ करते हैं। So thank you very much for watching this video.